मैगनेटिक फिल्ड इंसाइड असॉले नाव भढ़ा भेंका रखा गया सॉले नाइट जा लगता साले एनुआइड किसी के साले गुस्सा हो गए हूं तो आप एक कंडुक्टिंग वायर ले लिजे तो वायर में करेंट फ्लो कराते हो तो तो एक कंडुक्टर होके जाकर के उसी कंडुक्टिंग वायर को आप जाकर कि किसी नान-कंडुक्टिंग मेटेरियल पेंड़ दीजी वायर को लपेटना दिक्कत होगी अगर हार्ड वायर कोई बात नहीं तो आप इसके नान-कंडुक्टिंग मेटेरियल तो उसके अंदर एक magnetic field create होता है, ठीक है, अब आप कहेंगे जब एक conductor में current flow कराते है, magnetic field होता है, कहा है कि यह solenoid कहा है बना दिया आपने, यह solenoid कहा है बना दिया, कहा जरूरत है, हमें कभी-कभी जरूरत पढ़ती है, magnetic field, एक uniform magnetic field, ठीक है, तो इसका इस्तेमाल हम medical purpose में ठीक है, सुबंद करो, MRI जब होता है, तो MRI क्या होता है, कि इस magnetic field की अंदर आपको डाला जाता है, ठीक है, अगर आपने कभी दीखा हो machine वो, तो एक बड़ा सा ऐसे बना होता है, ऐसे दरवाजा टाइप का ऐसे, उसके अंदर bed चला जाता है, ठीक है, तो वो इतली में solenoid ह होता है, उसके अंदर current flow होती रहती है, और एक magnetic field आपको चारो तरफ से create होता रहता, ठीक है, वो एक therapy है, लेकिन जब उपर वाला अपनी therapy करता है, तो सब therapy, बहुत हो गया, solenoid और magnetic field, electric field, electromagnetic wave, सब ठीक आजवा जवा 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 बेटा, हम तुमको wave दे रहे हैं, तो देख इसमें हमने current ऐसे flow कराई, तो current ऐसे flow हो रही है, अब problem यहाँ पर आ रही है, कि जुकि जब 3D diagram बनाओगे न, तो इसमें, एक नट, ऐसे नीचे आई है, ऐसे ऐसे दिखा दिया हमने, ठीक है, तो अगर ऐसे बनाओगे, तो आप से अगर हम यह कहें, कि current अंदर ऐसे जा रह है, तो इसको ऐसे नहीं बनाए जाता है, जब समझेगा, कैसे बनाएंगे इसको, बन गया, ठीक, दिखाई पढ़ना चाहिए, ठीक है, यह हमने क्या किया है, एक non conducting material के ऊपर हमने इसको लपेटा है, ठीक है, अब current ऐसे पास कराई है, और अंदर से current आ रही है, बाहर निकल तो क्वाईल है, वो इस तरीकिस होगी, और इसमें जब current फ्लो करते है क्वाईल में, तो क्वाईल में अगर current की direction ऐसी है, कौन सी वाहिज है यह कौंसा पॉल होगा south पूल होगा और अगर कररेंट की डिरेक्शन ऐसी है तो कौंसा पूल होगा नार्थ पूल होगा ठीक है अब यहाँ पर हम नार्थ ञासे डिसाइड करेंगे देख़ए नार्थ डिसाइड करने के दो तरीके या तो आप इसके corner पे यहां खड़े हो जाओ ऐसे और देखो current कैसे जा रही है current इस corner पे ऐसे गूम रही है ठेकर है यह corner पे तो यह कौँछ सा wise है clockwise है तो यह कौँछ सा पॉल होगा south pole होगा यह यह south pole होगा तो दूसा तरीका समझेगा, current अगर अगर इधर जा रही हो, उधर आप जाना सुरू करतो ऐसे, बताओ current को इस तरुकार पकड़ लो, तो current अगर ऐसे जाएगी, तो ये वाला जो अंगुठा किदर होगा, नार्थ रैक्सिन होगा न, तो देखे, current इधर जा रही न, नीचे, तो ऐसे हाथ को, ऐसे current को पकड़ा हमने, ऐसे, ऐसे current जा रही न, अंदर, तो अंगुठा किदर है, इधर की तरफ है, ये पोल कैसा होगा, ये end कैसा होगा, नार्थ पोल होगा, ये कैसा होगा, आप कहेंगे, याजीब मास्टर हो, इस पी का जुरुत है, इसको आप धाग डिसाइडर नहीं हो, तो सूर भगवान को प्राम करो को निकल आते हैं सुबे, तो डिसाइड हो जाता है, पूरब की धर है, वारना पूरब ही लोग न जाने, सहर में तो नहीं जानते, ठीक है, लगभग को, सूर से पहिचान जाते है, इस वेस नार्थ तो कैसे डिसाइड होता है, इधर उधर कैसे कर देते हैं, इधर उधर क्या होता है, सूर देखो न, सूर की तरह बताओ, सूर तब खड़े हो गए, तो उधर क्या होगा, सूर की तब खड़े मालिया, हम सूर हैं, खड़े हो अब, तो अब हम किस जारेक्शन में तो आने हिसाब से हैं, इस्ट अब बता रहे हैं आप बता हो कैसे साउट नार्थ होता है आईसे वईसे बता रहे हो ना आईसे वईसे कहा तो रहा है अब आईसे वईसे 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 दो अलग अलग बाते होती है किलियर होता है यह सुनिया जान से तो इसमें मैगनेटिक फिल्ट क्रेट होगा जरा साउधान जब एक क्वाइल इस प्रकार से मैं एक टर्ण की बात कर रहा हूं इस बहुत ध्यान समझे टफ नहीं है यह लेकि किसी भी क्वाइल के सेंटर पे मैगनेटिक फिल्ट की डिरेक्शन क्या होती है सेंटर के परपेंडिकुलर ठीक है मैगनेटिक फिल्ट ऐसे निकलेगा और थोड़ी दे बात क्या होगा ऐसे घुम जाएगा ऐसे घुम कैसे यह होता ना डिरेक्शन इसकी ऐसे यह जकाने लेगे नियुका साहँ है, मैं मैधों को छोड़ी लिया ये खूरा ना तो उसमें उसमें हम ने बता आया था करेंट ये फ्लो रही थी तो मैगनेटिक फिर सजाटा था resonates तो यह मैगनेटिक फिल्ड यह आपकी क्वाइल है और यह मैगनेटिक फिल्ड निकला और मैगनेटिक फिल्ड घूमे उससे परें दूसरी क्वाइल है तो आगे चलके मुड़ना पड़ेगा इसको थोड़ा और आगे पड़ेगा फिर मुड़े तो तीसरी कॉयल है तो होता क्या यह मैगनेटिक फिल्ड घुम नहीं पाता है और इसके अंदर कैसा रहता है बिल्कुल स्टेट और जहां से कॉयल खतम होगी वहां से वो मैगनेटिक फिल्ड है ठीक है कितनी लाइने किसी है चार चार है ठीक है ज्यादा गंदा हो जाएगा और यह कौन सा पोल होगा यानि मैगनेटिक लाइन उधर निकाले मैगनेटिक लाइन कहां से निकलती है मैगनेटिक फिल्ड कहां से निकलती है जब मैगनेटिक फिल्ड बात होती भाई साब तो मैगनेटिक के अंदर की बात नहीं होती है ठीक है जब भी आपसे मैगनेटिक फिल्ड की बात की जाए तो आप बाहर की बात करिए ठीक आपको यह साउस से नर्थ आद बात बता दो मैगनेटिक के अंदर पूरी बात असुनी नहीं तो यह मैगनेटि मैंगनेटिक लाइन्स नाक से निकलती है अब यह सॉलेणड आपको बना हुआ है ठीक तो लग रहा है अले वहा हुआ हमको अच्छा लग रहा है तो अच्छा यह तो यह पोल नार्थ दिखाने जरूद तो है नहीं जब आरो यहां निकल नार्थ और यह अला एंड क्या होग आपको निकलना क्या है मैगनेटिक फिल्ड इंसाइड दे सॉलेणड अब हमको सॉलेणड के अंदर एक मैगनेटिक फिल्ड निकलना है तरीका क्या होता है एंपियर से ला लगाएंगे एंपियर साब ने क्या कहा था कि जिस पॉइंट पर आपको मैगनेटिक फिल्ड निक सकता हूँ मेरी मर्जी मैं जैसा चाहूं जैसे खीज दू तो प्राब्लम यह हो जाएगी कि हर एक पॉइंट पे magnetic field और जो आपके loop का length element है उसके बीच angle change होता रहेगा क्योंकि आपको magnetic field निकालने के लिए closed integral b.dl चाहिए ना यहीं b.dl cos theta चाहिए तो आपको theta चाहिए ना तो हर जगे theta क्या हो रहा है यह आपका loop का length element यह magnetic field थीटा change हो गया तो इस तरीके से हम calculate नहीं कर पाएंगे तो हमको इस प्रकार से इसको change करना पड़ेगा इस प्रकार से loop बनाना पड़ेगा जैसा कि Gaussian surface में करते थे कि magnetic field और length element के बीच में एक तो हर जगे angle same रहे अच्छी बात है और नहीं same हो पा रहा है तो एक जैसा रहे कुछ calculate कर ले जाएंगे हम अगला diagram बनाएंगे हम यह इसको इतनी दूर ले जाएंगे कि वहाँ डिल जिरो है तिक है मतार अपने convenience के लिए वैसे भी किसी भी Gaussian loop के बाहर मताब इसके बाहर मेगनेटी फिल्ड ये तो एक्जिस्स करता है ना आपके ये तो मेगनेटी फिल्ड है तो हम जानवू से बनाएंगे कि इसके बाहर निकल जाएंगे अब ज़रा डाइग्राम चेंज कर रहे हैं के वल कल्कुलेशन के लिए ये तो डाइग्राम आपके लिए बनाया गया था है बना लीजिए किताब बना हुआ है उन drawn एतना घटी अठा है कि हम अच्छा बनांगे डाइग्राम ये तिस लोग बहुत अच्छा डाइग्राम बनाते हैं प€्यों ना सुणिये ज्ध्यान से तो हम करेंगे क्या ये क्वाईल है इस पर क्वाईल लपेट नहीं यह खोकला है एक तरीके से हैं मतब कोईल जो लपेटेंगे यह समझी है जो कपड़े वाला जो धागा होती है धागी क्या रील होती है तो रील के उपर लपेट दो और रील अंदर से खोकली है यह मान के चलते हैं अब देखो हम इसमें ऐसे कोईल लपेट रहे हैं और यह हम क तो करेंट इधर से अंदर गई है और इधर से बाहर निकल लगी है कर सकते हैं उसके अंदर जा रही है और उसके बाहर निकल लगी है यह कोकला है इस से दिखा दो अब बताएए इसमें magnetic field की direction खिदर होगी कि current ऐसे है ये तो ये है न मेगनेटिक field तो magnetic field की direction ये ये magnetic lines है इसकी ये magnetic lines है ठीक है और यहां से ये मुड़ गई है ठीक है आगे नहीं इसको पढ़ाएंगे और इसका इलाका गरबड़ हो जाएगा तो हमको इसके इलाके को बंद कर देना है ये magnetic lines है और इसके अंदर एक point भी है जहां पर आपको magnetic field निकालना है तो हम क्या करेंगे वीडरा पहले तो इसके बारे कुछ बात कर लेते हैं सबसे पहले इस इसकी जो length है वो कितनी है L है और ये बहुत लंबी length होती है ठीक है यानि L यहाँ पर है length of solenite length of solenite हमने क्या मानी है L ठीक है total number of turns जो इसमें है total जितने भी इसमें turn लपेटे गा है वो capital लेन है total number of turns total number of turns यह बहुत important proof ध्यान कीगा आता इसलिए है क्योंकि examiner को ऐसा लगता है कि student कर नहीं पाएगा तो तफ लगता है इसलिए ऐसा माना जाता है अब देखे number of turns per unit length number of turns per unit length per unit length हम इसमाल N मानते हैं यहनि capital N अपान L इसमें current flow ही है तो हर एक turn होगा इसमें न तो current in each turn हमने मान लिया आई है current in each turn current in each turn क्या हमने मान लिया है इसमाल आई आई ही मान लेते हैं ठीक है और P is a point inside P is a a point inside inside the solenite inside the solenite at which magnetic field is required magnetic field is required ठीक है तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको यहां पर एक Gaussian surface ड्रा करना पड़ेगा जो P point से हो कर जाए ठीक है तो हमने गौसियन सर्फिस जान बूस के कैसा ड्रा करें circular खीच अभी हम खीच रहे थे तो गरबड हो रहा था तो हम एक rectangular एक हम जो है यहां पर इस परकार से हम एक Gaussian surface ड्रा करते है ठीक है यह हमने एक Gaussian surface ड्रा कर लिया इसका नाम दे दीजिए A B C D ठीक है इस परकार से और आप जिधर डारेक्शन में चलना चाहें चलिए आपकी मरजी आप चाहे इधर से इधर चलना सुरू करो चाहे इधर से इधर से इधर चलना सुरू करो ठीक है हम यह direction अपनी लूप की ले लेते है और जो इसका CD पार्ट लिया है वो इतनी बाहर लिया है कि वहां magnetic field 0 है यहां तक पहुँच गए आप अब यहां तक पहले आप note कर लिजे फिर बात करें तो मैंने यहां पर एक Gaussian surface ड़ा कर दिया और इस surface इसकी जो length हमने मानी है और कितनी मानी है यह फिलाहल X मानी है ठीक है अब मैं Gauss थरूम लगाने चाहरा है एक क्या Gaussian कहां से एक तो Gauss इतना रटे हुए हैं कि Empyrean circuit ठीक है तो By Ampere Circuit Allah By Ampere Circuit Allah बस बहुत हो गया बस Circuit Allah क्या उन्होंने कहा था Close integral B.DL Is equal to Mu naught times of Net current Inclosed by the into Net current Net Current Inclosed By A, B, C, D Empyrean loop लखें फिर स्परी लखें फिर रेटिंग कर बढ़ जाएगी ABCD ठीक है अब देखो ज्यान से अब close integral कैसे करें Intrical तो यहां से लेकर के यहां तक होना है A से लेकर के B, B से C, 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 D लट क्या ना है तो क्या हर जगे B और DL की अंगिल सेम है नहीं सेम है तो हम क्या करेंगे इस integral को अलग-अलग पार्ट में ब्रेक कर देंगे integral देखो A से B चलते हैं A to B, B dot DL plus integral B to C, B dot DL plus integral C to D, B dot DL plus integral D to A close ना लगाईएगा B dot DL is equal to mu not times वो total करन हमने capital I माना है उसके पहले हमने क्या मानी थी small I माना था या हमने capital I मान लिया अब जड़ा देखिए जब A से B हम चलेंगे तो बताएए B और DL के भी चैंगल कितना है बहुत DL तो यह है आपका line element यह P point था तो यह तो आपका हो जाएगा integral B DL cos 0 plus यहां पर देखिए यह magnetic field और यह आपका length element अंगल कितना हुआ 90 degree तो इसकी value क्या हो जाएगी 0 plus देखिए अचा यहां पर आईए यहां जो C to D जाएँगे तो C to D और magnetic field कितना है 0 हमान की चल लाएँगे तो value हो जाएगे 0 plus यह भी 90 degree है अपका तो यह भी value 0 बराबर mu not times of अब I हम लिखा रहने जाते हैं बाद में बात करेंगे इसकी तीक है अब आते है B DL यह कहां से कहां तक आप बात कर रहे थे A to B B DL मतले लंबाई इसकी लंबाई कितनी है X तो B into X बराबर mu not times of capital I equation number 1 डाल दीजे पहुंचिए यहां पर यह तो वो रास्ता रोके पड़ा हुआ है अब जरा total current निकाल लेते हैं जरा समझेगा I कैसे निकाला जाए सुनिए ध्यान से I कैसे निकाला जाए अभी आपने इसमाल आई क्या माना था number of sorry current in each turn तो यानि कि इस वाली length में जितने coil के turn है उतनी आई है उतने times आई है ठीक है अच्छा unit length में कितने turn है यह खट पर मद करीए भई unit length में कितने turn है इसमाल एन तो x length में कितने turn है xn यानि कि इसमें number of turns कितने होगे total nx और एक turn में कितनी current small i तो nx turn में कितनी current nx into i निकाला ही total current यानि इस empyrean loop ने जितनी current in close की है वो कितनी है nx into i तो इसकी value यहां रख दिया जाए putting this value in equation 1 putting this value in equation 1 यहां रखेंगे तो क्या आएगा b into x is equal to mu naught times of nxi तो b और b x और x कर जाएगा तो b कितना आएगा mu naught n i यह magnetic field inside the solenite होता है ठीक है देखें हमने current क्या मानी है each term में i current है अब आप कहेंगे तो पूरे में आई है भाई आपने इस turn क्यों मानी सुने ध्यान से साउधान यह एक turn था एक turn में current flow ही एक minute तो उसने अपना magnetic field बनाया उसके बगल में दूसरा turn था उसने current flow ही उसने अपना magnetic field बनाया ज्यादा number of turn होंगे तो ज्यादा current बनेगी ज्यादा magnetic field बनेगा ठीक है तो जितने turn होंगे उतने time current हम मान लेते है current तो पूरी coil में same flow होती है तो आप यह कहेंगे जब same flow होती है तो एक turn में आप क्यों मानते हैं चुकि हर एक turn में current जब flow होती है तो उस turn में एक magnetic field बनाती है second में करेगी उसमें बनाएगी magnetic field तो पहले वाला का खतम हो जाएगा अगर जितने turn करते जाओगे उतनी ज़्यादा magnetic field बढ़ती जाएगी तो यानि magnetic field किस वज़ादी बढ़ रही है हर एक turn में current की वज़े से तो हमने एक turn में कितनी current मानी है आई मानी है आप देखो और unit length में कितने number of turns थे N, unit length में और जो X length है तो कितने हो जाएगे NX, number of turn अगर एक length में number of turns N है तो X length में कितने होंगे NX, एक length में current एक turn में current I है तो nx term में कितनी होगी तो total current आपकी nx i होगी सुम्झाई बार नहीं जाई एक मिनट और ये आपका इसके अंदर कहीं भी आप होगी magnetic field यही होगा mu not ni और n क्या है number of turns per unit length तो इसका format ऐसे भी आप कर सकते हो देखे ध्यान से यानि इसको हम चाहें तो हम ये भी लिए सकते है mu not total number of turns divided by length ये भी लिए सकते है into i ठीक है ये भी लिखा जा सकता है एक noting है जिसके proof का तरीका दूसरा उसको आप से मतलब नहीं है देखे इसके अंदर किसी भी point पर आप magnetic field निकालो कितना होता है सेम होता है लेकिन जब इसके बिल्कुल corner पर आप पहुंच जाओगे यहां magnetic field आधा होता है तो यह याद कर लिजेगा इसका तरीका वैसे जो आपकी definite length वाला पढ़ाया था आपने जिसमें theta 1 theta 2 था वहीं से इसा तरीका यूज होगा लेकिन डाइट यूज कर लिएगा magnetic field at the end of end मतला बिल्कुल corner पर जहां से field line निकल नहीं है end of solenite half of mu naught यह याद कर लिजेगा i is the current in each turn n is the number of turns per unit length एक अंक लंबाई में turn की संग्या है ध्यान रखेगा दिक्कत करता है magnetic field due to toride लिखा गया है inside of inside नहीं लिखा गया है toride होता क्या है हमने भी एक spring बताई आपको बीच में खोकली थी spring उन लपेटने के लिए हमने आप से कहा उसमें लपेटो उसमें लपेटो उसमें लपेटो उसमें खोकली ऐसे spring और उसको घुमा करके ऐसे बना तो circle तो spring ऐसे बन गई यह toride बन गया ठीक है तो यह endless solenite हुआ जागर कि end connect हो जाएंगे batteries हो जाएंगे तो endless हो जाएगी न बहुत जैसे यहाँ battery लगाओगे जब दो end आएंगे उनको बैटी जोड़ देंगे तो end connect हो गई तो endless solenite कहा जाता है उसको ठीक है तो हम toride बनाते कैसे हैं एक hollow pipe लेते हैं उस hollow pipe के उपर एक coil लपेट से हैं और coil में current होना शुरू हो जाती है तो लेते हैं hollow pipe ये एक hollow pipe मतलब होता है pipe बनाते हैं हिल हिल कलके बनाएंगे English English मतलब hollow मतलब क्या होता है आरे वाह आती ही English इसके उपर pipe लपेटो अब pipe लपेटना तो बड़ा मुस्किल है मतलब एक spring लपेट ये तो ऐसे ऐसे वैसे तो लपेटने कोई दिक्कत नहीं इसके बनाए spring लपेटो ये लो लपेट दिया गलत तो नहीं है लेकिन ऐसे spring लपेटने में current की direction दिक्कत कर देती न नहीं गलत है क्या ये spring तो ऐसे दिखेगी अब वो लगी बाद pipe के पीछे की spring दिखाई पड़ रही है वो ले ये transparent pipe है काच की है तो दिखाई पड़ रही है हम ने ऐसे बनाई है ज्यादा नहीं बनाएंगे दूर दूर बनाएं दे रहे हैं हम ये सब बनाना सीखे ये students से कोई इस्टूड बना लेता ह है усे को डांट के कहा हो हमने शीख लिया वो समझा कि हमसे बता रहे हैं बना faculty चे पमझा चलिए यह करेंट हम ऐसे फिलार इसमें इंट्रिक राते हैं तो वो करेंट इसमें जा कैसे रही है यह ऐसे जा करके और इसमें ऐस करेंट हमने दिखा दी तो यहां तक बात समझ में उत्वा गई होगी दोड़ा इस पाइप के दोनों एंड को देखिए यहां से current किदर जा रही है अंदर जा रही है यहां से current बाहर निकल लिए तो यहां से current अंदर जा रही है यहां से current अंदर जा रही है यहां से current अंदर जा रही है यहां से अंदर जा रही है ठीक है यहां से अंदर जा रही है यहां से भी जा रही है यहां से अंदर जा रही है, यहां से बाहर निकल रही है, ऐसे भी दिख रही है, यह आप दिखा सकते हो, ठीक है, डाइग्राम जितना क्लेरा बना सकते हैं, इतना क्लेर न बना तो दिखाई ने पड़े कि डाइग्राम है नहीं कि बहुत क्लेर है, ट्रांस्पेरिंट जैसे magnetic field निकालना है, यह नहीं बताएगा कहा निकालना है, तो हम toridal के अंदर भी निकालेंगे, बिल्कुल यहाँ पर, बाहर निकालेंगे और इसके अंदर access पर निकालेंगे, तीन जगे पर निकालेंगे, ठीक है, तो पहले निकालेंगे, inside, inside को क्या माना जाए, तीन case में, इंसाइड ही ठीक है इंसाइड है तो राइड ओपन स्पेस इंटिरियर इंसाइड इन ओपन स्पेस इन ओपन स्पेस उसका कार्ण है ना कि इंसाइड तो यह भी हो जाएगा ना यह वाला पार्ट भी तो ओपन स्पेस में अब यहां पर हमने एक पॉइंट ले लिया और यहा समझेगा क्या तरीका होता है आपका एक एंपिरियन लूप पी को कवर करता हुआ तो हमने पी को कवर करता हुआ एक एंपिरियन लूप बना दिया ठीक है यानि हम एट पॉइंट पी निकालने जा रहे हैं किस पॉइंट पी निकालने जा रहे हैं at point P निकालने जा रहे हैं हमने इसको cover करता हुआ एक imperial loop बनाया क्या है सब बता सकते हैं इस loop के अंदर से कोई current निकल लई है नहीं निकल लई ना और imperial ला क्या कहता है कि अगर किसी loop से कोई current निकल नहीं रही है तो magnetic field क्या होगा उसमें 0 तो आप लिखेंगे as there is no current as there is no current inside the emperion loop emperion loop so by amperes law by amperes law close integral b.dl कितना होगा 0 होगा यह तो कहा था उन्होंने तो b की value क्या हो गई अपने आप 0 हो गई सब्समें आ गई बात यहां तब पहुंचिए second case ले लें कि point outs exterior to the second case क्या ले लेते है point exterior to the solenite हम point q मान रहे हैं यह कही point है यहां पर यहां पर आपको magnetic field निकालना है मेहन तो मुद्दे की बात ही नहीं कर रहे हैं यहां निकालना हो इधर उधर भाग रहे हैं वहां पहुंचते हैं देखिए तो हमने क्या कहा कि इसको लेते हुए एक imperial loop बना लीजे बना लिया एंपीरियन लूप ठीक है अब ज़रा ध्यान से समझिएगा net current net current in this emperion loop पहले यह निकाल लेते हैं emperion loop sparing देख लीजेगा वो कोई दिक्कत वारी बात थोड़ी बहुत रही चलती है सुनवे ध्यान से ज़रा हर एक turn को ध्यान से देखे एक मिनट यहाँ पर current किदर जा रही है अंदर जा रही न और यहाँ पर current और अगर same current जा रही न तो हर एक turn में i current अंदर i current बाहर net current net current कितनी हो जाएगी zero हो जाएगी न अब आप कहेंगे यह तो ठीक है लेकिन current zero net current क्या मानी जाएगी प्रेटकली बताईए आप न भाई अगर i current अंदर जा रही है और उतनी current बाहर निकल लही है तो net current क्या मानी जाती है zero मानी जाती है ना तो यहाँ पर net current zero हो जाएगी net current zero है तो by ampere's law अभी हम उसका reason बताएगी reason क्या बतादे हो zero होगी ठीक है तो यह दूसरा case हुआ इसे आप पहुंचें आप यह solenide में कह रहे हैं भाई साब यह solenide आप बना रहे थे ना सुने जहां से आपने ampere's law इतना बनाया था इसमें current अंदर बाहर हो रही है नहीं हो रही है अब यहाँ भी नहीं होगी Inside the solenide Inside the torite इसके पहले torite लिखा था नामने torite इसको in the core लिख देते हैं in the core of torite core को ही inside कहता था ना core of torite roid होता है तो आप अंग्रेजी लिखे पने इनका नाम हो ट्राइड होगा को दिमाग सुनिये दिहां से यह point यहाँ पर है जरा साउधान यह दगड़बढ़ है यह पॉइंट यहां पर है P- पॉइंट एड़ पॉइंट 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 कौन सा है P- क्या तरीका होता है उस P- से होता हुआ एक एम्पिरियन लूप बनाई यह तो हमने एक एक emperion loop बना दिया इसमें diagram clear बनाईएगा तो बड़ा बनाईएगा यह emperion loop बना दिया ठीक है अब साउधान इसमें हर एक point पर magnetic field की direction देखने पड़े किने पहिने कितनी है magnetic field direction देखने के लिए क्या होता है कि current जिधर जा रही है उधर आप current को पकड़ लीजिए तो current ऐसे अंदर जा रही न तो magnetic field इधर आएगा न इधर अंग उठा है हर point पे आपको क्या दिख रही है magnetic field इसी loop के लाँग चला नहीं चला अंग उठा हमारा तो यानि magnetic field इस loop के along होगा यह होगा अगर मैं यह DL length ले लेता हूँ तो इसी के लाँग है और यह point आपने जो लिया वो यहाँ से किती दू लिया है R distance पे लिया है center से ठीक है तो अगर हम यहाँ पर ampere-sla ला लगा दें तो क्या होगा by ampere-sla हर उसमें लिखेंगे we draw an ampere-al loop passing through point P dash जिस point पे आप magnetic field लिका लहे हैं आपको यह language लिखनी पड़ेगी कि we draw this loop ampere-al loop passing through this point यह enclosing that point ठीक है by ampere-sla close integral B dot dl is equal to current in close इसके द्वारा 0 दिख रही है आपको देखो ध्यान से इस ampere-al loop के अंदर आईए अंदर एक ही current तो है जो अंदर जा रही है बार-बार बाहर तो निकल लही है बाहर जो current निकल लही है वो loop के बाहर है आपने solenide को जब cover किया था ना अगर पूरे solenide को cover करता हुआ आप loop बनाते तो आप भी 0 हो जाता ठीक है तो यानि कि mu not times of total current निकालिया आई ठीक है इसको फिलाल equation number 1 बात में ना डालिया ज़िए इसकी बार हम बात कर लेते हैं तो इसको जब open करेंगे तो BDL cos 0 होगा mu not times है यह total current के हम बात कर रहे हैं और यहाँ पर small i is the current in each turn n is the number of turns per minute length यह एंपरे से यहां भी मान चुके हैं क्योंको वही वाला जो solenide था उसी को mode के तो हमने बनाया है इसको तो देखे BDL क्या होगा इसमें DL होगा 2 pi r total इसकी length कितनी है 2 pi r is equal to mu not times of i अब i निकालना होगा यहाँ तब पहुंचे आप आईए अब देखे आपको निकालना क्या है कि भाई इस imperial loop ने कितनी current in close की है तो अगर मैं माल लूँ कि let small n क्या है number of turns per unit length per unit length अगर मैं माल लूँ कि यह n है और i small i is the current in each turn current in each turn अब बताओ इस total toride में कितने turn होंगे n unit turn में है और toride की length कितनी है 2 pi r तो n into 2 pi r होंगे turn और एक turn में कितनी current है i तो इसमें कितनी current हो जाएगी into i तो यह total current capital i हो गई इस capital i की value उठागी question number 1 में रख देते है एक minute अगर मैं b यहाँ से निकाल लेता तो 1 upon 2 pi mu not upon 2 pi i upon r value सही है ठीक है यह भी एक formula बन जाएगा हो सकता toride का आगको radius देते है toride जो मोडा गया है देखें एक minute इसमें एक formula और भी बनेगा आपका b is equal to mu not upon 2 pi i upon r यानि toride के center से r distance per magnetic field का यह formula होता है यह भी वाला formula है जो infinite length वाला था ठीक है यह format भी आ सकता है कि उदेंगे toride अब तुम तो toride, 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 toride जुड़े हो पता जाए उसमें toride के लिए end दिया ही नहीं उन्होंने current दिया radius दे दिया उठा करके तो यह भी formula बनता है ध्यान रखेगा अब i का मान रख दो putting this value in equation 1 putting this value in equation 1 equation 1 में इसकी value हम रख देते हैं देखे रखते हैं तो क्या हैगी value b into 2 pi r is equal to mu not times of n into 2 pi r into i 2 pi r कर जाएगा b बरावर mu not n i अभी आप solenide के अंदर magnetic field कितना निकाल रहे थे तो उसी solenide को तो आपने घुमा दिया ऐसे तो magnetic field भी ऐसे घुम गया तो value थोड़े बदल जाएगी उसकी है तो solenide ही हो तो जो solenide के center पे होता है अब यह ने करना इसके end पे क्या होता है यह endless होता है इसका end नहीं होता ठीक है इसका यूद ज्यादा तर हम कहां करते हैं पिपताया था जो cts क्या नहीं होता है